सिगरा थाना अंतर्गत मकान में मिली लाश की घटना में लिप्त दो अभियुक्तों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। सिगरा थाने की पुलिस ने दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया। मामले का खुलासा करते हुए एडीसीपी वरुणा जोन ने बताया कि माधोपुर सिगरा के एक मकान में कुछ दिन पुरानी रवि मौर्य नामक व्यक्ति की लाश मिली थी। इस संबंध में हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसके तहत पुलिस ने छानबीन शुरू की और इस घटना में लिप्त दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर पूछताछ में अभियुक्तों ने बताया कि उनके पास पैसे की किल्लत थी और उन्हें रवि के एटीएम का कोड और मोबाइल का पासवर्ड पता था। दोनों ने रवि को जूस में नींद की दवा डालकर पिलाया और बेहोश होने पर गला दबाकर हत्या कर दी और चाकू से हाथ काट दिया और इसके बाद एटीएम कार्ड और मोबाइल लेकर फरार हो गए और 20,000 रुपए निकाले।
जैसा आपको ज्ञात है कि कल शाम को एक घटना संज्ञान में आई थी, जिसमें कि जो रवि मौर्य हैं, उम्र 26 साल के, जो कि माधोपुर नगर निगम क्षेत्र थाना सिगराम के रहने वाले थे, किराए पर रहते थे, उनकी लाश उनके कमरे में मिली। कुछ दिन पुरानी लाश थी। उनके परिजनों ने आकर उसको दरवाजे को पुलिस के माध्यम से खोलकर निकलवाया था। उस संबंध में हत्या का मुकदमा दर्ज हुआ है। त्वरित कार्रवाई करते हुए हमारी पुलिस की टीम ने इस हत्या में जो शामिल रहे हैं, दो अभियुक्त हैं, उन दोनों को आज गिरफ्तार कर लिया है और इस हत्या का पूरी तरह से अनावरण कर लिया है। जो दोनों गिरफ्तार अभियुक्त हैं, एक मनोज गुप्ता है और दूसरा दीपक कुमार है। ये दोनों जो मृतक हैं रवि मौर्य, उनके पूर्व से परिचित रहे हैं और जैसा कि आपको जानकारी है कि ये दोनों जो अभियुक्त हैं, ये पैसे की इनके पास थोड़ी किल्लत थी, तो हत्या का जो इनका जो मोटो है, रवि मौर्य से ये पैसा लेना चाहते थे। और जो इसमें मनोज गुप्ता है, उसने ये दोनों ने अपना जुर्म स्वीकार किया है और मनोज गुप्ता ने ये भी बताया है कि इसको जो मृतक हैं उनके एटीएम का पासवर्ड पता था, साथ ही उसको उनके मोबाइल का जो पैटर्न लॉक था वो भी पता था। तो ये उनके घर पहुंचते हैं ये दोनों बदमाश, और जो मृतक हैं उनको एक जूस में नींद की गोलियां देकर इनको बेहोश कर देते हैं और बाद में इनकी गला दबाकर और हाथ में चाकू से कट कर देते हैं और इसके बाद उनका एटीएम और मोबाइल लेकर वहां से फरार हो जाते हैं। बाद में ये बैंक से पैसा भी निकालते हैं, 20,000 रुपया ये दोनों मिलकर, जिसको कि आपस में ये 10-10 हज़ार रुपया बांट लेते हैं, जिसमें से कुछ रकम दोनों से हम लोग बरामद भी कर चुके हैं। जो मोबाइल है वो भी इनके हिसाब से बताने के अनुसार पुलिस ने बरामद कर लिया है और आज हम दोनों मुलजिमों को माननीय न्यायालय के समक्ष जुडिशल रिमांड के लिए भेज रहे हैं।
सर, क्या इनका कोई आपराधिक इतिहास पूर्व में?
देखिए, पूर्व में अभी तक कोई केस इनका किसी थाने में तो अब तक संज्ञान में नहीं आया है, लेकिन इनके जो मालिक हैं, जहां ये पहले काम करते थे, वो बता चुके हैं कि इनकी जो एक्टिविटी थी संदेहास्पद पहले से थी। ये चोरी के मामले में या छोटी मोटी इस तरह की गड़बड़ी की हरकतें करते थे ये दोनों अभियुक्त, जिसके कारण इनको अपने वर्क प्लेस से काम से हटाया भी गया था। तो